किसी भी महिला को अपने वश में, वो भी उसके कपड़ों से जी हाँ, आप उसका एक कपड़ा लेकर और उसके बाद उसे अपने वश में कर पाएंगे वेलकम दोस्तों आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल में, आज मैं आपको बताने जा रहे हूँ कि कैसे आप कर सकते हैं किसी भी महिला को अपने वश में, वो भी उसके कपड़ों से जी हाँ, आप उसका एक कपड़ा लेकर और उसके बाद उसे अपने वश में कर पाएंगे, तो आईए अब आपको बताते हैं इसे करने का असान सा एक तरीका, जी हाँ, अगर आप चाहते हैं किसी महिला को संभोग के लिए वश में करना, तो वो महिला कोई भी हो सकती है, आपकी पडोसन हो सकती है, आपकी भावी हो सकती है, या फिर कोई ऐसी लड़की हो सकती है जिससे आप प्यार करते हैं तो आज आपको बताते हैं कि कैसे आप उसे अपने वश में कर पाएंगे इसे करने के लिए आपको सबसे पहले उसका पहना हुआ एक कपड़ा चाहिए होगा ये कोई भी कपड़ा हो सकता है याद रखिए अंदर के कपड़े आपको लेने हैं तो इससे क्या होता है कि ये वशिकरन जल्दी काम करता है तुरंत आपको इसका असर देखने को मिलता है और आपकी जो वनो कामना है आपकी जो इच्छा है वो तुरंत पूरी हो जाती है कुछ घंटों के अंदर अंदर आप जैसा चाहते हैं वैसा हो जाता है तो अगर आप चाहते हैं कि कुछी घंटों में आपको इसका फल मिल जाए आप जो चाहते हैं वो कर लें आपकी जो प्रेमी का है वो आपके प्यार में दीवानी हो जाए तो आप इस उपाय को अंदर के कपड़ों के साथ ही कीजिएगा जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर आपको दिखाने के लिए एक कपड़ा इस्तमाल कर रही हूँ मैं आपर रखा है मैंने इसी तरह से आपको भी उस महिला का या उस लड़की का या उस पुरुष का कपड़ा लेना है जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं तो आपका पहला स्टेप क्लियर हो जाएगा अब आपको जो दूसरी चीज करनी है वो ये करनी है दोस्तों कि आपको एक मंतर की जरूरत पड़ेगी इस मंतर को करने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आप एक कागस पर मैं आपको मंतर लिखके बता देती हूँ मंतर क्या है मंतर है फूल फूल कुमारी रानी पल में आवो शीग्र वश्मानी ये फूल मंतर पढ़े जगत इश्वर नरसिंग विज्ञान जी हाँ दोस्तों ये मंतर आपको लेना है अब आप यहाँ पर ये जो जगे मैंने खाली छुड़ी है यहाँ पर आपको उस महिला का उस लड़की का जो भी जिसका भी आपने कपड़ा इस्तिमाल किया है उसका नाम लिख देना है तो मान लीजिए अगर लड़की का नाम है रानी तो आप इस तरह से उसका नाम लिख सकते हैं यहाँ पर और उसके बाद आपको इस मंतर का उचारण करना है दोस्तों 21 बार आपको इस मंतर का उचारण करना है 21 बार जब आप इस मंतर को पढ़ लेंगे तो उसके बाद आपको इस कागस को इस तरह से फोल्ड करना है और उसके बाद आपको कागस को कपड़े के अंदर ऐसे रख कर कपड़े को ऐसे मोड़ देना है जी हाँ कपड़े को मोड़ने के बाद आपको जो मंतर आपने इसके अंदर रख दिया उसके बाद आपको इसे अलमारी में या फिर अपने तकिये के नीचे किसी भी एकांत जगे पर जहांपर कीसे कोई छूने न पाए आपके अलावा आपको इसे रख देना है और उसके बाद आपको सो जाना है अगली सुबह ही दोस्तों जी हाँ अगली सुबह आपके पास सबसे पहले ये महिला जिसका ये कपड़ा है वो सबसे पहले आपके पास आएगी और आपके मन की इक्छा पूरी हो जाएगी जैसा आप चाहेंगे व समय अपने घर में रहना है अगर आप अपने घर में नहीं रहेंगे और अगर वो महीला आपकी घर में आई तो फिर दोस्तों दुबारा 항 की लिए आपको दुबारा से इस उपाय को करना पड़ेगा इसलिए इस बात का ध्यान रखें तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही अगले वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक के लिए दोस्तों देखते रहे हमारे चानल को